इंपोर्ट कर दिया यहाँ पे जावा डॉट आई ओ उसके बाद यहाँ पे मैंने क्लास क्रिएट किया है जिसका नेम दिया है प्रैक एट बी और उसके बाद मेन मेथड में यहाँ पे जैसे प्रीवियस प्रैक्टिकल में किया था सेम ऐसी यहाँ पे भी हम लोग कर रहे हैं। And then file input stream और फ़ाइल आउटपुट स्ट्रीम को यहाँ पे नल इनिशियलाइज कर दिया है। ओके, तो जो हम लोगों ने प्रीवियस फ़ाइल यूज़ की थी वही फ़ाइल मैं यहाँ पे भी यूज़ कर रही हूँ जिसका नेम क्या था हम लोगों का डेमो और मैंने उसको एच ड्राइव में जावा फोल्डर में क्रिएट किया था वो फ़ाइल मैंने। तो उसको हम लोग as a input file use करेंगे और हम लोग इनपुट फ़ाइल का क्या करेंगे? इनपुट फ़ाइल में जो भी लिखा हुआ है वो किसमें कॉपी करना है अपने को? डेमो वन में आउटपुट फ़ाइल। तो ये हम लोगों की एक इनपुट फ़ाइल हो गई that is demo dot T X T और output file is demo one dot T X T फिर यहाँ पे हम लोग उसको किसमें सेव करेंगे? फ़ाइल इनपुट स्ट्रीम और file output stream method use करेंगे। एंड then यहाँ पे हम लोगों ने बफर एक मेथड बफर यहाँ पे हम लोगों ने एक एरे यूज़ कर लिया है लेंथ लिया है और यहाँ पे वाइल लूप यूज़ किया है हम लोगों ने। तो वाइल लूप का यूज़ करके हम लोग क्या करेंगे? इनपुट फ़ाइल में जो भी टेक्स्ट है वो क्या होगा? आउटपुट फ़ाइल तो आउटपुट फ़ाइल में क्या होते जाएगा? कॉपी होते जाएगा। उसके बाद हम लोगों ने क्लोज मेथड यूज़ किया है इनपुट और आउटपुट फ़ाइल को हम लोगों ने क्लोज किया और फिर स्क्रीन पे क्या लिखा आएगा? कंटेंट्स कॉपीड हम लोगों ने यहाँ पे कैश एक्सेप्शन ही यूज़ किया है print stack trace method use किया है। अब मैं इसको एग्जीक्यूट करती हूँ सीधी आउटपुट सी दिस तो क्या लिख के आ गया यहाँ पे? कंटेंट्स कॉपीड अब यहाँ पे कंटेंट कॉपी हो गया, हम लोग कैसे पता चलेगा? हम लोग क्या करेंगे? जो हम लोगों ने पाथ दिया है यहाँ पे, ये देखो, हम लोगों ने जो पाथ दिया है ना, हम लोग वो पाथ पे जाएँगे और देखेंगे डेमो वन में वो कॉपी हुआ है कि नहीं। तो ये देखो, मेरा ये डेमो वन मिल गया और ये देखो डेमो वन और ये कॉपी हो गया। हम लोगों ने डेमो में क्या लिखा था? अच्छा डेमो वन मैंने क्रिएट नहीं किया। डेमो वन ऑटोमेटिकली क्रिएट भी हो गया और डेमो का जो भी टेक्स्ट था वो क्या हो गया? डेमो वन में कॉपी भी हो गया। मतलब ऐसा नहीं है कि आप पहले डेमो वन क्रिएट करो, फिर डेमो का जो है टेक्स्ट वो कॉपी करो, ये ऑटोमेटिकली क्या हो गया? क्रिएट भी हो गया। तो अगर वो फ़ाइल क्रिएट नहीं है तो सिस्टम क्या करेगा? पहले वो फ़ाइल क्रिएट करेगा। हम लोगों को क्रिएट करने का ज़रूरत नहीं है, जो आउटपुट फ़ाइल है। इनपुट फ़ाइल तो obviously you have to create.